नमस्कार दोस्तों मैं आजय सिंग आपका स्वागत करता हूँ ए ससी मेकर की यूटूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रीजनिंग के पांस अती महत्पूर प्रसन दोस्तों जो बार-बार परिशाओं में पूछे जाते हैं दोस्तों इस सारे प्रसन सभी परिशाओं के लिए बहुत ही महत्पूर है दोस्तों इन सभी प्रसनों को सौल्ब करने के लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान ट्रिक भी बताऊंगा दोस्तों इस रीजनिंग का पार्ट नमबर 25 है दोस्तों आपको रीजनिंग पार बार बार आपके exam में पूसे जाते हैं इसलिए दोस्तों आप सभी पार्टों को जरूर देखिएगा तो आए दोस्तों देखते हैं पहला प्रस्न देखिएगा दोस्तों पहला प्रस्न बहुत ही most important type का प्रस्न है और इस टाइप के प्रस्न दोस्तों हमेशा exam में पूसे जात कीजिए लुप्त पद मतलब दूस्तो missing number ठीक है missing यहाँ पर देखिए प्रश्णवाद चेक्चिन है यही पर यही पर लूप्त है उसी की पहचान करना है तो कैसे पहचान करेंगे दोस्तो देखिए स्रिंखला से related question है तो आप क्या करेंगे दोस्तों देखेंगे series को कैसे आगे ये series चल ला है ठीक है तो देखिए मैं आपको समझाने courses करों समझेगा यहाँ पर देखिए A 10 है E 40 है I 38 है O 152 है आगे प्रश्णवाचक चिन है तो प्रश्णवाचक चिन पर कौन सा पदोगा ये बतन है दोस्तों कभी भी अगर जो question ऐसे आए जैसे यहाँ पर क्या है alphabetical ABCD है ना A है उसके बाद क्या है अंक है यानि कि 10 है फिर E है फिर क्या है अंक है फिर दोस्तों I है फिर क्या है अंक है या पहले number solve कर लिजिएगा य Sug A styl एल्फाभेटिकल को solve करेंगे ठीक है ऐसे solve करेंगे यानि समझेहेगा कैसे करना है देखिए यहाँ पर देखेंगे A के बाद क्या है यह कि है I के बाद क्या है I कि बाद क्या है O है O के बाद क्या होगा तो दोस्तों अगर आपको मैं बोलू थोड़ा से ध्यान से देखिए ये क्या है A, E, I, O आगे क्या होगा? U होगा U क्यों होगा दोस्तों? क्योंकि अंग्लिस में जो देखिएगा अंग्रेजी में क्या होता है दोस्तों? 5 स्वर होते हैं ठीक है वावल कितने होते हैं 5 होते हैं कौन कोन होता है A E I O U यह 5 क्या होते हैं दोस्तों अंगलिस में स्वर होते हैं और इन्हीं स्वरों को यह आगे बढ़ा रहा है देखिएगा यहाँ पर क्या है A है आगे क्या है E उसके आगे क्या है I तो देखेंगे दोस्तो यू सभी अप्शन में तो अभी आंसर इसका नहीं दे सकते अब क्या करेंगे दोस्तो अब हम नंबर लेके चलेंगे तो नम्बर लेके चलेंगे तो देखेए यहां पे 10 है 10 के बाद क्या है? 40 है, 40 के बाद क्या है? 30 है, 38 के बाद 152 है तो दोस्तो अगर मैं बोलू, थोड़ा से धियान से देखिए तो यहां पे थोड़ा से आपको clue मिल जाएगा यहां 10 के बाद 40 है यानि क्या किया है दोस्तो गुने 4 किया है समझ रहे न 10 चों को 40 और फिर क्या किया है दोस्तो माइनस 2 कर लिया है 40 में से 2 घटा लेंगे तो क्या हो जागा 38 हो जागा फिर क्या किया है दोस्तो 38 गुने 4 किया है अब देखिए U150 किस option में है, तो देखेंगे U150 option number A में दिया है, तो आपका option number A दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, तो मैं उमीद करता हूँ दोस्तों, आप इस प्रशन को बहुत अच्छे तरीके से समझ गयोंगे, और इस टाप के question आपके exam में आएगा, तो आप अच्छे से solve कर लेंगे, देखिए ज्यादा कुछ भी नहीं करना है, A, E, I, O, U, फिर 10 चोग को 40, 40 में से 2 घटा दिया, फिर 38 चोग को 152, 152 में से 2 घटा दिया, क्या हो गया दोस्तों, 150, यानि कि U 150, option number A, बस इतना ही करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ, इस question को आप अच्छे से समझ गयोंगे, चलिया, अगला question देखते हैं, दूसरा question, देखिएगा, दूसरा question भी most important type का question है, और यह भी question बहुत बार exam में पूछा जा चुका है, ऐसे question आए, तो कैसे solve करेंगे, पढ़िएगा question को ध्यान से, question है, नीचे दीगा, इस रिंखला में, अगला संख्या ग्यात करें, यह दोस्तों एक series है, और यहाँ पर प्रश्णवाच्चक, जिन्हें यहीं प्रश्णवाच्चक चिनिपर आपको बतरना है, कि कौन सी संख्या आएगी, तो दोस्तों, series related आपके exam में question कभी भी आएगा, तो आप क्या करेंगे, series के संख्याओं को ध्यान से देखेंगे, कैसे series आगे चल लएगी है, कहने का मतलब है दोस्तों, यहाँ पर एक है, फिर 5, फिर 14, फिर 30, फिर 25, फिर 91, फिर प्रश्णवाच्चक चिनि, ठीक है, तो देखिए, यहाँ से तो आपको देखना है, एक से क्या हुआ पांच, कितने की प्रद्दी हुआ है, ठीक है, फिर 5 से क्या है दोस्तों, 14, कितने की प्रद्दी हुआ है दोस्तों, 9 की, 14 से दोस्तों क्या हुआ, 30, कितने की प्रद्दी हुआ दोस्तों, 16 की, 30 से क्या होगा दोस्तों, 55, 55 में से 30 घटाएंगे क्या होगा, 25, 25 की प्रद्दी हुआ, 55 से क्या हुआ दोस्तो 95 से 95 हुआ तो कितने की विरिदी हुआ दोस्तो 36 यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान देना है यह देखिए यह जो दोस्तो 4 है ना यहाँ पर क्या है दोस्तो यह 4 है किसका स्क्वाइर है 2 का स्क्वाइर है यह 9 3 का स्क्वाइर है क्या करेंगे add करेंगे जोडेंगे ठीक है निक हम से जब जोडेंगे कान merged में तो क्या वो जाएगा dymut 100 40 हो जाएगा क्या होगा दोस्तो 140 हो जाएगा याaż प्लाजेन फे प्रश्ण वाचेक चिने पे यहां पर तो square चला है न कभी कभी दोस्तों इसी type का question होता है cube चलता है क्या चलता है यानि किसी संख्या का घान चलता है लगतार ठीक है कभी कभी क्या होता है 2-2 का गयब रतता है कभी कभी 4-4 का गयब होता है यानि ऐसे ही आपका प्रस्ट इकलियर हो गया, यह 2 का स्कॉयर है, यह 3 का स्कॉयर है, यह 4 का स्कॉयर है, आगे 5 का स्कॉयर है, आगे 6 का स्कॉयर है, फिर आगे क्या होगा दोस्तों 7 का स्कॉयर, 7 का स्कॉयर 49, 49 जोड़ेंगे तो 140 हो जागा, 140 अप्सन नमबर D में, बस ऐस प्रशन को solve करना है ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है बस देखना है प्रशन को answer देना है ठीक है अच्छे से ध्यान से देखेंगे तो आप answer भी देदेंगे चलिए next question की ओर चलते हैं और एक सीज़ा और बता दो दोस्तो लास्ट में एक reasoning का बहुत ही important type से आप प्रशन पू question है क्योंकि यह बहुत बार exam में पूछा जा चुका है और ऐसे question हमेशा पूछे जाते हैं कैसे solve करेंगे देखिएगा सेकेंडों में solve किया जाता है इस टाइप के प्रशन को कैसे तो पहले प्रशन को ध्यान से पढ़िए प्रशन है निम्न विकल्पों में से प्रशन चिन तो आपको ध्यान से देखना है और solve करने के लिए इसमें दो तरीका हो सकता है दोस्तों जब corner पे अगर जो प्रशन वाचेक्चिन हो missing number हो तब क्या कर सकते है जब corner पे है तो दोस्तों हम इसको ऐसे solve कर सकते है या प्रशन को ऐसे solve कर सकते है ठीक है यानि कहने का मतलब है द आठ और 10 को कुछ करिए और 7 लाइए तो 7 आएगा नहीं आएगा यहाँ पे क्या है दोस्तों possibility कम है लेकिन प्रशन को एक और तरह से solve किया जा सकता है यह दूसरा यह वाला है ठीक है एक तो ऐसे solve किया यानि कि 8, 6, 48 को हम क्या करे कि 36 आ जाए 10, 12, 120 को क्या करे कि 144 आ जाए ठीक है तो यानि कि ऐसे करके हम 36 ला सकते हैं कैसे ला सकते हैं 36 देखिएगा अब मैं आपको समझा रहा हूगा देखिए यह दोस्तों क्या है 8 है यह क्या है 48 को दोस्तों 8 से भाग करेंगे तो कितने बार में जाएगा दोस्तों 6 बार में कितने बार में 6 बार में और इस 6 स जाएगा दोस्तो 36 हो जाएगा ठीक है क्लियर है यहां तक फिर क्या करिए देखिएगा समझिएगा फिर क्या करेंगे दोस्तो 10 से 120 में भाग करेंगे कितने बार में जाएगा दोस्तो 12 बार में 12 में 12 से गुणा कर लेंगे तो 12 बरहम क्या हो जाएगा 144 बार गुणे बार करे जाएगा दोस्तो 72 हो जाएगा यानि की प्रश्ण आच्छे जिन पर क्या होगा बहतर और 72 कि इस option में है तो देखिए option number B में दिया हुआ है तो आपका option number B दोस्तो क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो मैं उमीद करता हूं दोस्तो आप इस प्रश्ण को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टैप के भी question आपके exam में हैगा तो आप अच्छे से solve कर लेंगे दोस्तो आपको question अच्छे लगते है तो वीडियो को like भी किया करिए share भी किया करिए और दोस्तो एक सी जोर बता दू आप सारे part को जरूर देखा करिए ठीक है daily पढ़ा कर से preparation करना है आप घर पे भी रहते हैं तो घर पे भी चार से पास घंट है daily पढ़ा करिए ठीक है daily पढ़ेंगे तब ही वो फायदा होगा और exam का अब तो आपका time भी आ गया है exam आने वाले time होगा तो आप अच्छे से exam भी पास कर जाएंगे ठीक है तो daily पढ़ेंगे तब ही complete करा दूँगा ठीक है चलिए देखते हैं अगला question देखिएगा अगला question है आपका चौथा question चौथा question भी बहुत important type का question है यह भी प्रशन बहुत बार पूछा गया है question है नीचे दी गई प्रशन में प्रशन चिन का स्थान पर कौन सी संख्याएगी प्रशन चिन कहा है यहाँ यहाँ पर कौन सी संख्याएगी आपको बतन है तो इसके लिए क्या करेंगे simple सी भास हम समझेगा दोस्तो यह question पूछ रहा है कहने का मतलब है चार बटा साथ का जो संबन दोस्तो 37 ब को समझा रहा हूँ थोड़ा साथ को समझेगा अब हम क्या करें दोस्तो चार को 37 हो जाए अगर जो मैं आपको थोड़ा से दिमाग लगाने के लिए बोलू तो देखिएगा अगर जो चार है न दोस्तो इसमें गुना कर लीजे 10 से तो क्या हो जागा चार गुने 10 करेंगे तो क्या होगा दोस्तो 40 होगा और 40 में से दोस्तो 3 माइनस करिए तो क्या हो जाएगा दोस्तो 37 होगा ठीक है और देखिए 37 यहाँ पे दिया हुआ है इसी परसकार से यह 7 है इसमें भी गुना 10 कर लीजे तो क्या हो जागा दोस्तो 70 में से भी 3 माइनस कर लीजे तो क्या हो 10, 40, 40 में से 3 घटा दिया 37, 7 को 10 से गुणा कर दिया 7, 10 में 70 70 में से दोस्तो 3 घटा दिया, 66 उसी परकार से 6 को दोस्तो हम 10 से गुणा करेंगे, 6 गुने क्या करेंगे दोस्तो 10, क्या होगा, 6 60 में से दोस्तो हम 3 घटा लेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तो 57 हो जाएगा इसी परकर्स हम 7 को भी क्या करेंगे दोस्तो गुने क्या करेंगे 10 तो यह क्या हो जाएगा 70 70 में से 3 घटा लेंगे तो यह क्या हो जाएगा दोस्तो 70 में से 3 घटाएंगे तो क्या होगा दोस्तो तो इसका अंसर क्या हो गा दोस्तो 57 बटा 67, इसका अंसर क्या होगा, प्रेशन आच्छे पर क्या होगा, 57 बटा 67, अब देखिए 57 बटा 67 कीिस option में है быть option का option number A में है तो आपका option number A दोस्तों क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप expression को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गयोंगे और इस टैप की भी question आपके exam में आगा तो आप अच्छे पढ़ा रहे हैं और डेली दोस्तों मॉर्निंग में 5 एम यानि सुबह पांच बजे डेली वीडियो प्रोवाइड करते हैं करेंट अफेर के और करेंट अफेर कोस्टन के साथ दोस्तों एक important fact को भी note कराते चलते हैं important fact भी बताते हैं तो आपके बहुत सारे वहाँ important question कभर हो जाते है morning में तो डेली दोस्तो current affair भी आप पढ़ा करिये और current affair की PDF भी प्रोवाइड करते हैं टेली ग्राम पे तो दोस्तों आपने टेली ग्राम अगर जो जोईन नहीं किया है तो टेली टेली ग्राम पे SSC Maker search कीजिए और जोईन कर लीजिए और daily PDF को भी download करके offline भी आप पढ़ा करें ठीक है तो PDF के लिए क्या करेंगे टेली ग्राम को जोईन कर लेंगे ठीक है चलिए current affair भी morning में देखेंगे 5 पे बहुत important question कराते हैं सारे exam oriented question कराते हैं चलिएगा अगला question है दो दो 5321 का संबन किससे होगा इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है ठीक है तो दोस्तों ऐसे question आ है तो आप क्या करेंगे कैसे solve करेंगे देखिएगा simple सी भासा में समझेगा एक दामासान भासा में यहाँ पे 7621 है इसको हम क्या करें कि दोस्तों यह 85 हो जाए बस यही तो देखिए इन ही संख्याओं से मिल के क्या है दोस्तों यह 85 बना हुआ है उसी प्रकार से दोस्तों हम इसको करके यहाँ पे लाएंगे तो देखिए हम देखिए क्या करेंगे यह 7 6 2 1 इसको देखिए 7 गुने 6 गुने 2 प्लस 1 यहाँ पे देखिएगा समझेगा simple वासा मे 7 6 42 42 42 दुना की क्या हो जागा दोस्तों 84 84 में एक जोड़ेंगे तो क्या हो जागा 85 समझिएगा अब मैं आपको समझाता हूँ अब 85 यहाँ पे दिया हुए देखिए यह कैसे इन तीनों संख्याओं को दोस्तों आपस में पहले गुना कर लेना है और जो लास्ट वाला 3 गुने 2 प्लस 1 लास्ट वाला को का करना है प्लस कर लेना ठीक है तो 5 यह 15 15 दुना के 30 30 में एक जोड़ेंगे तो क्या हो जागा दोस्तों 31 क्या होगा एक 30 और 31 देखिए किसी option में है तो हाँ option number B में तो आपका option number B दोस्तों क्या हो जागा सही हो जागा तो मैं उमीद करत हूं दोस्तों आप इस प्रस्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गयोंगे और इस टैप के भी question आपकी exam में एगा तो आप अच्छे से solve कर लेंगे चलिए अगला question दोस्तों देखते हैं अगला question दोस्तों आपका आज का प्रस्न है और दोस्तों इसका answer क्या करना है सब सभी दोस्तों को comment करके बताना है यह test के तौर पे है homework के तौर पे ठीक है इसका answer सभी कमेंट करके बताेंगे सही answer इसका क्या होगा और जिन दोस्तों को नहीं पता है कि इस टाइप के प्रस्नों को कैसे solve किया जाता है और नुट्ट नमर्ट ट्वार को कैसे solve किया जाता है दोस्तो पार्ट नमबर 24 आपको मिलेगा कहा से तो पार्ट नमबर 24 का लिंक दोस्तो यहाँ पे i बटन पर दे दिया हूँ यहाँ पे डारेक्ट क्लिक करके दोस्तो आप पार्ट नमबर 24 देख सकते हैं एक फिज़वर बता दू जुनाई स्टुडेंट है उनके लिए दोस्तो बता दू दोस्तो यह पंचम पब्लीशर की e-book है आपका आपका आप में सभी पर इसाओगल इंपॉनेट है चाहाँ आप दोस्तो रेल बेक एक्जाम देंगे या अदर आप दोस्तो कोई साभी गॉर्मेंट एक्जाम देंगे दोस्तो इस e-book में आपको 10 प्रैक्टिस सेट मिल जागा प्लस 10 वान लाइनर सेट मिल जाएगा दोस्तो पंचम पब्लिशन इसकी कीमत 150 रुपए रखी थी लेकिन मेरे कहने आप दोस्तो इ-book आपको मातर 25 रुपए मिल जाएगी इस e-book को आप लेंगे कहां से तो इसका लिंक दोस्तो मैं नीचे डिक्सवन बॉक्स में दे दिया हूँ उस लिंक पर क्लिक करके इस e-book को आप डाउनलोड कर लीजिएगा अगर आपको डाउनलोडिंग है पेमिंट से दोस्तो किसी प्रकार की समस्या होती है तो इस पंचम पब्लिशन के नंबर है इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं इस e-book को दोस्तों मैं खुद देखा हूँ इसमें जो फ्रस्म दियेगा है बहुत ही इंपॉटन दियेगा जो हमें से आपकी एक्जाम मैं पूसे जाते हैं इसलिए दोस्तों एक्जाम से पहले पहले इस e-book को एक बाले कि आप जरूर पढ़ लिजिएगा और एकसी दोस्तों आपको कोशन अच्छे लगे हैं समझ में आ हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा शेर भी कर दीजिएगा फेस्बूक और से टेलिग्राम पे जितने भी दोस्तों आपके बास स्टेडी ग्रूप हो जो नए दोस्तों क्या करेंगे के नीचे दोस्तों रेटलर का इस टाइब से सब्सक्राइब लिखाओगा यहां पर क्लिक करके दोस्तों चैनल के साथ जुड़ जाएंगा और बगल में वेल आइकन के सिंबल मेंगा दोस्तों यह नोटिफिकेशन वेल आइकन होता है इससे प्रेस करके आउन कर लेंगे त आपको डेली सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन यह आप तक मैसेज जाएगा तो दोस्तों सब्सक्राइब और बेल अगर पर प्रेस्ट जरूर कीजिएगा तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपर्टन परशनों के साथ तब तक के लिए दोस्तों धन् मिलते हैं